दोस्तों, डहलिया winter season में लगाया जाने वाला एक बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इस प्लांट को आप तीन तरीके से लगा सकते हैं। पहला होता है कि इसको बीजों द्वारा आप लगा सकते हैं, दूसरा होता है कटिंग द्वारा और तीसरा होता है इनके नीचे रूट्स में जो राइजोम बनते हैं उसके द्वारा। बीज द्वारा उगाए गए डहलिया पर छोटे और बहुत अधिक मात्रा में फूल आते हैं, पौधे भी काफ़ी बड़े और घने हो जाते हैं। लेकिन अगर आपको काफ़ी बड़े फूल चाहिए और काफ़ी खूबसूरत फूल चाहिए तो दोस्तों उसके लिए आपको नर्सरी से कटिंग लाकर घर में लगाना होगा। तो इनकी कटिंग नवंबर से मिलनी शुरू हो जाती है और इस पौधे को आप 15 जनवरी तक घर में लगा सकते हैं। और इसका फ्लावरिंग सीजन जो फरवरी से स्टार्ट होता है, जब टेम्परेचर थोड़ा अधिक बढ़ जाता है और अप्रैल मई तक इस पौधे पर फूल आते रहते हैं। तो अगर आप बड़े साइज के फूल चाहते हैं तो उसको आप कैसे घर में लाकर नर्सरी से लगा सकते हैं, कौन सी खाद आपको देनी है, कब देनी है तथा किस कितनी मात्रा में देनी है, ये सभी चीज़ें आज आपको वीडियो के माध्यम से बताने की कोशिश करूँगी। नमस्कार दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। तो दोस्तों, सबसे पहले अगर आपको बड़े-बड़े डहलिया से फूल चाहिए तो उसके लिए गमले पर ध्यान देना होगा, क्योंकि इसकी जो रूट्स होती हैं वो काफ़ी फैलती हैं और रूट्स जो हैं वो कंद यानी कि राइजोम में चेंज हो जाती हैं। इसलिए जब भी आप डहलिया के पौधे को लगाएं तो कम से कम 10 इंच के गमले में ज़रूर लगाएं। छोटे गमले में अगर आप लगाते हैं तो आपका पौधा ग्रोथ करेगा और उस पर एक दो फूल आएंगे, लेकिन आगे चलकर आपके पौधे पर ज़्यादा फूल नहीं आएंगे। इसलिए डहलिया के पौधे को हमेशा 10 इंच से छोटे गमले में नहीं लगाना चाहिए। डहलिया का पौधा एक हैवी फीडर प्लांट होने के साथ साथ वेल ड्रेन्ड मिट्टी को पसंद करता है। इसलिए दोस्तों इसको लगाने के लिए जब भी आप इसके लिए मिट्टी को तैयार करें, अगर आप अच्छी इससे फ्लावरिंग लेना चाहते हैं तो उसके लिए 30% आप बगीचे की साफ़ मिट्टी ले लें और उसमें 20% आप बालू मिला लें और बचा जो 50% है उसमें आप अच्छी सड़ी हुई गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट खाद को मिलाकर उसमें आप नर्सरी से लाए हुए पौधे को लगाएं तो आपका पौधा काफ़ी अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा। साथ ही उस पर फ्लावरिंग भी काफ़ी बड़ी और अधिक मात्रा में आएगी। दोस्तों, डहलिया के पौधे को बहुत अधिक पानी की ज़रूरत नहीं होती है, क्योंकि इसमें जो नीचे राइजोम्स बनते हैं यानी कि जो कंद बनते हैं उनमें पानी स्टोर रहता है और अधिक पानी पा जाने से डहलिया की जो जड़ें होती हैं यानी कि जो राइजोम होते हैं वो सड़ने लगते हैं। तो ग्रोथ पीरियड में इसको पानी ज़्यादा नहीं देना है। फ्लावरिंग सीजन में इसमें पानी का ध्यान रखना है, नहीं तो फूल काफ़ी छोटे आते हैं और जल्दी झड़ जाते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों कि जैसे ही आपका नर्सरी से लाया हुआ या घर में जो आपने कटिंग से अगर प्लांट को तैयार किया है तो वो थोड़ा बड़ा हो जाए तो आप तुरंत ऊपर से पौधे की पिंचिंग करना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि डहलिया के पौधे पर अगर पिंचिंग करी जाती है तो जितनी भी नई ब्रांचें आती हैं उन सभी ब्रांचों पर फ्लावर निकल कर आते हैं। और अगर आप पिंचिंग नहीं करेंगे तो आपका पौधा ऊपर की तरफ बढ़ता जाएगा और उस पर एक फूल आने के बाद में वो पौधा आपका ख़राब हो जाएगा, इसलिए पिंचिंग ज़रूर करें। समय समय पर अपने पौधे के गमले की मिट्टी की गुड़ाई करते रहें। ऐसा करने से मिट्टी मुलायम होएगी, जड़ों को फैलने में आसानी होगी और जड़ों तक ऑक्सीजन भी अच्छी तरीके से जाती रहेगी, जिसकी वजह से आपका पौधा स्वस्थ रहेगा और ग्रोथ अच्छी तरीके से करता रहेगा। सर्दी के मौसम में इसमें नीचे की तरफ फंगस लग जाती है, इसलिए इसकी पत्तियों को जो पीली हो गई हैं या जो नीचे मिट्टी से टच कर रही हैं उन पत्तियों को पौधे पर से हटाते रहें, जिससे कि उनकी एनर्जी बचती रहे और पौधे की ग्रोथ पर लगती रहे। तो ये थी कुछ ऐसी ज़रूरी केयर टिप्स जिसको कि ध्यान में रखकर अगर डेहलिया के पौधे को लगाया जाता है तो डेहलिया के पौधे की ग्रोथ काफ़ी अच्छी होती है और फ्लावरिंग सीजन पर उसमें फ्लावर भी काफ़ी अधिक मात्रा में आते हैं। चलिए दोस्तों, बात करते हैं कि डेहलिया के पौधे से अधिक मात्रा में हमें फूल लेने के लिए कौन सी fertilizer देनी है, किस तरीके से देनी है और कितने समय के अंतर पर देनी है। तो सबसे पहले जब आपने अपने डेहलिया के पौधे को लगाया है और वो ग्रोथ पीरियड में चल रहा है तो उसको आपको एनपीके fertilizer देना होगा, जिसमें कि नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम तीनों चीज़ें एक साथ मौजूद होती हैं। तो उसके लिए आप दो मुट्ठी दस इंच के गमले में गोबर की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट खाद हर महीने में एक बार ज़रूर डालें। इसके बाद दोस्तों, जैसे ही आपके पौधे पर कलियां बननी शुरू हो जाएं तो आप नाइट्रोजन वाली खाद को देना बंद कर दें और ऐसी खाद को दें जिसमें कि पोटेशियम पाया जाता है। तो उसके लिए अगर आप ऑर्गेनिक fertilizer का इस्तेमाल कर रहे हैं तो हफ्ते में एक बार आप केले के छिलकों से बनाकर fertilizer dahlia के पौधे में दें। और अगर आप केमिकल fertilizer का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो 10 इंच के गमले में आधा चम्मच पोटास fertilizer को मिट्टी में अच्छी तरीके से मिलाकर दें। तो इन फर्टिलाइजर्स को अगर आप कलियों के बनने के समय देना शुरू कर देते हैं तो आपके पौधे पर अधिक मात्रा में कलियां बनेंगी और जो फूल आएंगे वो बड़ी संख्या में और ज़्यादा निकल कर आएंगे। क्योंकि दोस्तों, पोटास fertilizer का काम होता है कि पौधे पर आने वाले फ्लावर की साइज को बड़ा करना और संख्या को अधिक करना। तो दोस्तों, अगर इस तरीके से आप अपने डेहलिया के पौधे की देखभाल करने के साथ-साथ इन फर्टिलाइजर्स का इस्तेमाल करते हैं तो आपके डेहलिया के पौधे पर अधिक संख्या में फूल आएंगे और जो फूल आएंगे उनकी साइज भी काफ़ी बड़ी होगी।